मध्य प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र 27 फरवरी से शुरू हो चुका है और सत्र के दूसरे दिन की शुरुआत काफी हंगामे के साथ हुई, जहां राज्यपाल पर कांग्रेस की टिप्पणी पर सीएम शिवराज सिंह ने लोकतंत्र की गरिमा गिराने वाली बात कह डाली। दरअसल कांग्रेस पीसीसी चीफ कमलनाथ ने एक बार फिर मध्य प्रदेश सरकार पर हमला बोलते हुए कहा था कि सीएम तो झूठ बोलते ही हैं, लेकिन अब राज्यपाल से भी झूठ बुलवा लिया गया है। कमलनाथ के इस बयान के बाद एक बार फिर कांग्रेस और बीजेपी के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है और मध्य प्रदेश विधानसभा बजट सत्र के दौरान प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस झूठ बोलने की दुकान है, वो मेरे बारे में कुछ भी कहते रहते हैं, मैं आपत्ति नहीं करता, लेकिन कम से कम संवैधानिक पद पर बैठे राज्यपाल के बारे में ये कहना कि उनसे झूठ बुलवाया गया है, ये लोकतंत्र की गरिमा गिराने का काम है। तो उधर मध्य प्रदेश के होम मिनिस्टर नरोत्तम मिश्रा ने भी कमलनाथ के बयान का पलटवार किया है और कहा कि 15 महीने की अपनी सरकार में कमलनाथ जी ने किसानों की कर्ज माफी और युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देने के नाम पर नौटंकी की थी, इसलिए वो लाडली बहन योजना को नौटंकी बता रहे हैं। गौरतलब है कि मध्य प्रदेश में इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं और इन चुनावों को ध्यान में रखते हुए दोनों ही पार्टियां अभी से चुनावी प्रचार में जुट गई हैं और एक दूसरे पर आरोप लगाने से भी पीछे नहीं हट रही हैं।